दोस्तों, अगर आप corel draw पे काम करते हैं तो आपको इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बारे में अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की मदद से आप अपने बहुत सारे काम को ईजी वे में कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी प्रोजेक्ट के लिए काम कर रहे हैं, किसी कंपनी ने आपको अपना कोई प्रोजेक्ट दिया है बनाने के लिए और कंपनी ने आपको जो डॉक्यूमेंट दिया है वो आपको excel शीट में टाइप करके दे दिया है। अब आप अपने डॉक्यूमेंट को अगर कॉरल में लाना चाहते हैं तो आप आसानी से इंपोर्ट की मदद से उस पूरे डॉक्यूमेंट को बिना टाइप करे इंपोर्ट कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से अगर कोई कंपनी आपको कोई डॉक्यूमेंट word फाइल में देती है तो उसे भी आप आसानी से कोरल में इंपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इसी तरीके से बहुत सारी कंपनियां अपने प्रोजेक्ट को PDF फाइल में आपको देती हैं कि PDF फाइल में जो भी डॉक्यूमेंट है उसके अंदर आपको थोड़ी बहुत चेंजेस करके सेम उसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है, तो वो आपको दोबारा से सब कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप आसानी से इंपोर्ट की मदद से PDF फाइल को कोरल में इंपोर्ट कर सकते हैं और उसमें आसानी से चेंजेस करके सेम टू सेम डॉक्यूमेंट को यहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर export option की। तो दोस्तों, export option भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जिसकी मदद से आप अपनी फाइल को किसी भी एक्सटेंशन में आसानी से एक्सपोर्ट कर सकते हैं, फिर चाहे वो PDF हो, PNG हो, GIF file हो या फिर किसी भी अदर एक्सटेंशन की फाइल हो, यानी टिफ वगैरह फाइल में आप आसानी से उसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। वीडियो थोड़ी लेंथी ज़रूर हो जाएगी, लेकिन वीडियो को कंप्लीट पूरा देखिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आप अच्छी तरीके से ऑप्शन को नहीं समझ सकते, तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट पूरा देखिए। इसमें हम आपको बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस बताने वाले हैं जो शायद आपने यहाँ पर इस्तेमाल नहीं किया होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों corel 2024 के अंदर आप किस तरीके से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको आना है यहाँ पर फाइल ऑप्शन पर। फाइल ऑप्शन पे जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ नीचे की तरफ जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है इंपोर्ट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इंपोर्ट का आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपकी जो भी फाइल जहाँ पर रखी हुई है, जिस फाइल को आप यहाँ पर इंपोर्ट करना चाहते हैं, अगर वो डी ड्राइव में है या फिर माई डॉक्यूमेंट्स में है तो आप यहाँ पर उस लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। हमारी जो फाइल है वो यहाँ से डॉक्यूमेंट्स के अंदर ही है, तो यहाँ से हम इसे इंपोर्ट करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास काफी सारी एक्सटेंशंस हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास एक word फाइल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक excel file भी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक PDF फाइल भी है। हम तीनों फाइल को एक एक करके आपको इसके अंदर इंपोर्ट करके बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर इंपोर्ट करने वाले हैं अपनी word फाइल को। आप यहाँ पर देख सकते हैं कोर्स के नाम से हमारे पास एक word फाइल है। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर इंपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं। सबसे पहला ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है मेंटेन फॉन्ट एंड फॉर्मेटिंग, यानी एमएस word में जब आपने डॉक्यूमेंट क्रिएट किया था तो उसमें जो भी आपने फॉन्ट का स्टाइल यूज किया है या फिर जो भी आपने फॉर्मेटिंग यानी कि कलर, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन वगैरह यूज किया है वो सब कुछ मेंटेन होकर के आपका यहाँ पर इंपोर्ट होना चाहिए। इसके ऊपर बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पर टिक दिखाई देगा। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है मेंटेन फॉर्मेटिंग ओनली, यानी आप चाहते हैं कि जो फॉर्मेटिंग आपने इसमें ऐड की है केवल वो फॉर्मेटिंग ही यहाँ पर मेंटेन होकर के इंपोर्ट हो, आप नहीं चाहते हैं कि आपका जो फॉन्ट हो वो यहाँ पर मेंटेन हो, तो उस केस में आप इस सेकंड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा तीसरा ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर मिलता है डिस्कार्ड फॉन्ट एंड फॉर्मेटिंग, यानी आप नहीं चाहते हैं कि जो भी आपका फॉन्ट या जो भी आपकी फॉर्मेटिंग है वो यहाँ पर मेंटेन होकर के इंपोर्ट हो। तो तीनों ऑप्शन में आप अपनी सुविधा अनुसार जिस ऑप्शन को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे उसी हिसाब से कोरल आपके डॉक्यूमेंट को यहाँ पर इंपोर्ट करने वाला है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करेंगे। हम चाहते हैं कि हमारा जो फॉन्ट और जो भी हमारी फॉर्मेटिंग है वो यहाँ पर मेंटेन होकर के यहाँ पर इंपोर्ट होनी चाहिए। तो हम इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों ओके वाले बटन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई दे जाएगा, सब्स्टिट्यूट मिसिंग फॉन्ट। यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दो फॉन्ट्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं जो कि आपने एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट को बनाते समय यहाँ पर यूज किया है, बट वो फॉन्ट यहाँ पर मिसिंग है, यानी वो फॉन्ट यहाँ पर corel draw फैच नहीं कर पा रहा है या आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा temporary maintain original font when saving file. आपको इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है, तो ये टेम्परेरी आपके डॉक्यूमेंट को मेंटेन करके यहाँ पर इंपोर्ट कर देगा। इसके बाद आपको यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ओके बटन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का आपको कर्सर दिखाई देगा। आप जहां पर भी अपने डॉक्यूमेंट को इंपोर्ट करना चाहते हैं वहां पर आपको केवल एक बार क्लिक कर देना होगा। क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पर इंपोर्ट हो चुका है। बट आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर कोई भी वर्ड यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड लाइंस आपको दिखाई दे रही है, यानी जो भी साइज इसने यहाँ पर मेंटेन किया है उस साइज के हिसाब से आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पर इसके अंदर हाइड हो गया है। तो इसको आप किस तरीके से ठीक करेंगे, इसको आप सबसे पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इसके साइज को यहाँ से पकड़ करके इनहेंस कर देना है, यानी इंक्रीज कर देना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पर इंक्रीज करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका पूरा डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो भी फॉन्ट का यहाँ पर साइज इस्तेमाल किया है उस हिसाब से हमारी जो टेबल इंपोर्ट हुई थी वो छोटी टेबल इंपोर्ट थी जिसमें फॉन्ट का साइज काफी ज्यादा बड़ा था, इसलिए वो इसको शो नहीं कर रहा था। जैसे हमने टेबल को यहाँ पर इनहेंस किया यानी इंक्रीज किया, फॉन्ट का साइज अपने आप आपको दिखाई देने लग गया और सारे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली दिखाई देने लग गए। अब यहाँ पर अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं वो भी मैं आपको एक बार बता देना चाहूंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अनग्रुप ऑल ऑब्जेक्ट्स का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों या तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं या तो फिर आप कंट्रोल यू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें सभी डॉक्यूमेंट को एक साथ अनग्रुप करना था, इसलिए हमने अनग्रुप ऑल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया और उसके बाद आप जिस भी ऑप्शन के अंदर आप चेंजेस करना चाहते हैं आपको जूम करके उस वाले ऑप्शन पे जाकर के डबल क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर आसानी से उसमें चेंजेस कर पाएंगे। आप जो भी डिलीट करना चाहें डिलीट कर सकते हैं या जो भी चेंजेस करना चाहें आप उसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं, या फिर आप फॉर्मेटिंग वगैरह भी आप यहाँ पर चेंज करना चाहें तो वो भी आप आसानी से इसमें कर पाएंगे। जैसे हमने यहाँ पर लिख दिया वापस से MGCIT, और इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर 18 मंथ की जगह 24 मंथ करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर 24 मंथ कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने एमएस वर्ड के डॉक्यूमेंट को कोरल में इंसर्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम अगली फाइल की। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इस ऑप्शन को यहाँ से डिलीट कर देते हैं। कंट्रोल ए करके हमने यहाँ से इसे डिलीट कर दिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं वापस से हम इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर जा चुके हैं। आप चाहें तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ आई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें यहाँ पर नेक्स्ट फाइल जो दिखाई देती है वो यहाँ पर बुक वन के नाम से excel की एक फाइल हमें दिखाई दे रही है। हम इस वाली फाइल को यहाँ पर इंपोर्ट करने वाले हैं। इस फाइल को हम जैसे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको इंपोर्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों इंपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं सेम ऑप्शन आपको यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। तो हम सेम फर्स्ट वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर हम इसे ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने भी हमें दो फॉन्ट को यहाँ पर दिखा दिया कि ये मिसिंग है। तो हम यहाँ से टेम्परेरी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए वापस से यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों ओके बटन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो फाइल है वो थोड़ी सी हैवी है, इसलिए थोड़ा सा समय लेगी और उसके बाद आपका जो excel का डॉक्यूमेंट होगा वो आपके कोरल फाइल में यहाँ पर आसानी से इंपोर्ट कर दिया जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कर्सर हमारे सामने आ चुका है। जहां पर भी आपको डाटा इंपोर्ट करना है आपको केवल वहां पे एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो आसानी से यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे excel का पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर आसानी से इंपोर्ट हो चुका है। और सेम उसी तरीके से अगर आप इसमें चेंजेस करना चाहें तो मैंने आपको बता दिया है कि आप इसको यहाँ पर कंट्रोल you यानी अनग्रुप की मदद से इसको यहाँ पर अनग्रुप ऑल कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर एक एक करके इन सभी ऑप्शन के अंदर चेंजेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ से अनग्रुप हो चुका है और उसके अंदर अगर हम यहाँ पर कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप उसके अंदर डबल क्लिक करके इसके अंदर आसानी से चेंजेस कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं राखी के आगे हम यहाँ पर कुमारी ऐड कर देते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं excel शीट के अंदर भी हम यहाँ पर आसानी से चेंजेस कर सकते हैं। तो फटाफट हम इसे भी यहाँ से हटा लेते हैं और उसके बाद मैं आपको यहाँ पर एक PDF फाइल को इंपोर्ट करके बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से PDF फाइल को corel Draw में यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। वापस से हम यहाँ पर कंट्रोल आई का इस्तेमाल करेंगे। कंट्रोल आई करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं वही डायलॉग बॉक्स हमें यहाँ पर फिर से दिखाई दे जाएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं डेस्कटॉप पे हमारे सामने टाटा पावर डीडीएल के नाम से एक PDF फाइल हमारे सामने दिखाई दे रही है। इस वाली फाइल को सिलेक्ट करते हुए हम जैसे यहाँ पे इंपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देता है इंपोर्ट टेक्स्ट एज, यानी टेक्स्ट के थ्रू आप इसे इंपोर्ट करना चाहते हैं या आप चाहते हैं आपकी फाइल जो हो वो कर्व होकर के यहाँ पर इंपोर्ट हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कर्व फाइल कैसे बनाते हैं उसके बारे में मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा या फिर मैं आई बटन पे आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम कर्व ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो हम फाइल में कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते।
किसी भी टेक्स्ट में कोई भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे। बट यहाँ पर अगर हम टेक्स्ट वाली फाइल को सेलेक्ट करेंगे तो हम किसी भी टेक्स्ट के अंदर आसानी से एडिटिंग कर पाएंगे। तो हम यहाँ पर टेक्स्ट वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ने वाले हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सेम वही ऑप्शन यहाँ पर भी दिखाई देता है कि maintain paragraph, text flow and formatting. इसके अलावा दूसरा ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं import comments and place on separate layer, यानी सेपरेट लेयर के अंदर आपका जो भी कमेंट्स हो वो यहाँ पर आसानी से इंपोर्ट हो जाए। तो हम इन दोनों ऑप्शन पे बाय डिफॉल्ट टिक मार्क रहने देंगे और यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं वापस से वही ऑप्शन हमें यहाँ पर दिखाई देगा। हम जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे PDF में जो भी डॉक्यूमेंट था वो यहाँ पर हमें दिखाई दे गया। और इसके अंदर अगर हम चेंजेस करना चाहते हैं तो वापस से सेम इसी तरीके से क्लिक करके अनग्रुप ऑल पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और आसानी से इसके अंदर हम डबल क्लिक करके इसके अंदर चेंजेस कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 की जगह हमने 24 यहाँ पर ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से आप किसी भी PDF फाइल में आसानी से एडिटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा ऊपर की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपको ये इमेज दिखाई देती है जिसके अंदर आप एडिटिंग नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये एक जेपीजी फाइल है। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी PDF फाइल को, किसी भी word फाइल को, किसी भी excel फाइल को या और भी किसी एक्सटेंशन की फाइल को आप आसानी से corel Draw में इंपोर्ट कर सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं export option के बारे में। आज की इस वीडियो में हम आपको इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों ही ऑप्शन बताने वाले हैं। तो इंपोर्ट के सभी ऑप्शंस मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिए हैं। अब हम बात करते हैं export option के बारे में। तो सबसे पहले हम वापस से अपने सभी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर हटा दे रहे हैं। यहाँ से रेक्टेंगल की मदद से हमने यहाँ पर एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया और उसके अंदर एक हमने कलर फिल कर लिया है। इसी तरीके से एक ऑब्जेक्ट हम यहाँ पर और ड्रॉ कर रहे हैं और उसका कलर हम यहाँ पर चेंज कर दे रहे हैं। अब आपको मैं बताने वाला हूँ export option के सभी ऑप्शन के बारे में। तो सबसे पहले आपको उसी तरीके से फाइल वाले ऑप्शन पर वापस से आ जाना है। फाइल ऑप्शन पर क्लिक करते ही नीचे की तरफ आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन। अगर आप इस वाले ऑप्शन पर डायरेक्टली क्लिक करते हैं तो यहाँ पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको काफी सारी एक्सटेंशन यहाँ पर एक साथ दिखाई दी जाएगी, जिसमें आप आसानी से इसे इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिलता है PDF फाइल, एआई यानी एडोब इलस्ट्रेटर का फाइल, सीपीटी यानी कोरल फोटो पेंट की फाइल, जेपीजी, पीएनजी, इसी तरीके से बहुत सारी एक्सटेंशन आपको यहाँ पर मिलती हैं। टिप फाइल भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, वो भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जिसकी मदद से आप कोरल में कोई भी डॉक्यूमेंट बना करके इसे आसानी से किसी भी एक्सटेंशन में चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर PDF में एक्सपोर्ट करके आपको बताने वाला हूँ। हमने यहाँ पर PDF सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर आप फाइल को कोई भी नाम दे सकते हैं। तो हमने यहाँ पर दे दिया एग्जाम्पल और उसके बाद यहाँ पर हम इसे एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करने से पहले आपको यहाँ पर अपनी लोकेशन को सिलेक्ट कर लेना है कि आपकी जो फाइल है वो किस लोकेशन पे आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट करवानी है। तो हम यहाँ से डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर रहे हैं। डेस्कटॉप को सिलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर एक न्यू फोल्डर हमने बना रखा है, उसके अंदर हम इस फाइल को एक्सपोर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर एक्सपोर्ट वाले बटन पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको PDF सेटिंग्स के नाम से एक डायलॉग बॉक्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देते हैं, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर मिलेगा आपको करंट डॉक्यूमेंट्स का। यानी करंट डॉक्यूमेंट का मतलब ये है कि आपके पास जो भी आपने अभी डॉक्यूमेंट ओपन किया है आप केवल उसी का यहाँ पर एक्सपोर्ट करने वाले हैं, या फिर अगर आपके पास उसके अंदर बहुत सारे आपने पेजेस यहाँ पर बना रखे हैं और आप केवल फ्रंट पेज का यहाँ पर PDF क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर करंट पेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप पूरे डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से आपने जिस भी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट कर रखा है केवल आप उसी का यहाँ पर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपनी सुविधा अनुसार अपने ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर करंट डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करते हुए एक्सपोर्ट करने वाले हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको और भी काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसमें आप अपने कलर्स की सेटिंग कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स की सेटिंग कर सकते हैं, अपने ऑब्जेक्ट के बारे में यहाँ पर उसके कलर का डीपीआई वगैरह सेट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रॉपर्टीज में भी आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से इसमें पासवर्ड सिक्योरिटी भी ऐड करना चाहें, यानी जो भी आप इंक्रिप्शन लगाना चाहें वो आप यहाँ पर आसानी से लगा सकते हैं अपनी PDF फाइल के अंदर। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नो इश्यूज का एक ऑप्शन दिखाई दे जाता है, जिसमें आपकी डिफॉल्ट सेटिंग सेट रहती है। तो आपको बाय डिफॉल्ट इसी ऑप्शन को रखते हुए यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो फाइल है वो यहाँ से PDF में एक्सपोर्ट हो चुकी है। मैं आपको एक बार यहाँ पर ओपन करके उसको दिखा देता हूँ। हम यहाँ से कंट्रोल के साथ ओ प्रेस करने वाले हैं। कंट्रोल के साथ ओ प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं डेस्कटॉप में हमारी EXP के नाम से हमारी ये PDF थी जो हमने यहाँ पर अभी एक्सपोर्ट की है। इसको जैसे हम यहाँ पर ओपन करेंगे एडोब रीडर के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी वो फाइल यहाँ पर आसानी से एक्सपोर्ट हो चुकी है, जिसमें हमने कोई भी पासवर्ड की सिक्योरिटी वगैरह नहीं लगाई थी। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं, और भी ऑप्शंस यहाँ पर अभी हैं एक्सपोर्ट के, हम वो भी फटाफट यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। तो इसे क्लियर करने के लिए हम यहाँ पर इस वाले ऑब्जेक्ट को एक बार कॉपी करते हैं और यहाँ से कुछ नए पेजेस को इंपोर्ट करके यहाँ पर हम उसे पेस्ट कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट पेज पे हमारे दो ऑब्जेक्ट्स हैं, सेकंड पेज पे हमारा येलो ऑब्जेक्ट है और थर्ड पेज पे भी हमारा येलो ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ से हम इसके कलर्स को चेंज कर लेते हैं ताकि आपको ये चीज समझ में आए कि ये तीनों ही पेजेस यहाँ पर अलग-अलग हैं। तो हमने यहाँ पर तीन पेजेस को यहाँ पर सेट कर लिया है और उसके बाद हम जाते हैं वापस से फाइल वाले ऑप्शन पे। फाइल ऑप्शन पे क्लिक करते ही हम चले गए वापस से एक्सपोर्ट फोर के अंदर और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं। सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा ऑफिस का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ऑफिस पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी जो फाइल है वो यहाँ पर कंपैटिबिलिटी के अंदर यहाँ पर एक्सपोर्ट हो जाएगी। यानी हम कह सकते हैं कि एक पीएनजी फाइल यहाँ पर बन जाएगी। पीएनजी का मतलब होता है विदाउट बैकग्राउंड। यहाँ पर जब भी हम किसी फाइल को एक्सपोर्ट करते हैं जेपीजी वगैरह के अंदर तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका जो बैकग्राउंड होता है व्हाइट होता है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो भी फाइल यहाँ पर एक्सपोर्ट होगी वो विदाउट बैकग्राउंड यहाँ पर एक्सपोर्ट होगी। तो यहाँ पर ओके वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसकी एक्सटेंशन भी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स के अंदर आपको यहाँ पर यानी कि पीएनजी फाइल आपके यहाँ पर एक्सपोर्ट होने वाली है। अब इसे आप कहाँ पे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर सेम उसी लोकेशन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर फाइल को नाम दे देते हैं लोगो। लोगो नाम देते ही हम यहाँ पर जैसे ही सेव करेंगे तो हमारी फाइल यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। मैं फिर से आपको कंट्रोल ओ करके यहाँ पर आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, लार्ज आइकन्स पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं लोगो के नाम से हमारी जो फाइल है वो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है विदाउट बैकग्राउंड।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं विदाउट बैकग्राउंड पीएनजी फाइल हमारी यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सपोर्ट फोर के अंदर आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है वेब का, और वेब का मतलब भी होता है आपकी यहाँ पर भी पीएनजी फाइल ही यहाँ पर एक्सपोर्ट होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी ओरिजिनल फाइल है जिसके पीछे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड आपको दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी फाइल जीआईएफ फाइल बनेगी जो कि आपकी यहाँ पर एक्सपोर्ट होने वाली है। फॉर्मेट आप यहाँ पर देख सकते हैं, फॉर्मेट अगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहें जीआईएफ की जगह जेपीजी, पीएनजी, वेब की फाइल बनाना चाहें तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से अपनी एक्सटेंशन को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर सेव एज पे क्लिक करेंगे तो आपकी वो फाइल यहाँ पर आसानी से गिफ फाइल में यहाँ पर एक्सपोर्ट हो जाएगी। तो हम फटाफट यहाँ पर फिर से अपनी लोकेशन को सेलेक्ट कर लेते हैं। डेस्कटॉप को हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, न्यू फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसे नाम दे देते हैं ए बी सी और उसके बाद यहाँ पर इसे सेव कर देते हैं। दोस्तों सेव करने के बाद मैं फिर से आपको यहाँ पर ओपन करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एबीसी के नाम से हमारी ये जीआईएफ फाइल भी यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पर जीआईएफ फाइल है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी पीएनजी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने PDF फाइल को यहाँ पर एक्सपोर्ट किया था। तो तीनों ही चीजों को मैंने यहाँ पर एक्सपोर्ट करके आपको बता दिया है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है wordpress का। दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो wordpress भी हमारा इस्तेमाल किया जाता है वेबसाइट को डेवलप करने के लिए। तो वेबसाइट की जितनी भी इमेजेस होती हैं मोस्टली पीएनजी फाइल होती हैं। तो यहाँ पर आप चाहें तो अपनी फाइल्स को यहाँ पर पीएनजी में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट यहाँ पर इसने एक्सटेंशन पीएनजी को सिलेक्ट कर रखा है और अपलोड पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट पे डायरेक्टली इस फाइल को अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा जिसमें स्टेटस है not log in इन, यानी हमने अभी तक अपनी वेबसाइट को यहाँ पर लॉग इन नहीं किया हुआ है। यहाँ से हमें wordpress को ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा, उसके बाद जाकर के हम यहाँ पर इसे अपलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों फिलहाल हम यहाँ पर इसे कैंसिल कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके हम तीनों ऑप्शन को आपको यहाँ पर बता चुके हैं। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई दे जाता है export dockers का। अब इसका बेनिफिट क्या होता है इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। दोस्तों पिछले वर्जन में यानी 2021 के वर्जन में ये जो ऑप्शन था वो हमारे एक्सपोर्ट फोर के अंदर ही यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख जाएगा, जिसके अंदर से आप इन ऑप्शन का इस्तेमाल कर पाएंगे। यहाँ पर 2024 वर्जन के अंदर इसको अलग से सेपरेट बना दिया गया है। अब इसका इस्तेमाल क्या होता है वो हम जान लेते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पेज नंबर वन पे हमारा यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट है, पेज नंबर दो पे भी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा एक ऑब्जेक्ट है और पेज नंबर तीन पर आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम इन सभी फाइल्स को एक साथ एक्सपोर्ट करना चाहते हैं यानी कि page number one, page number two और पेज नंबर थ्री, इन तीनों ही पेजेस को अगर हम यहाँ पर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं बट एक साथ पीएनजी या जेपीजी जिस भी एक्सटेंशन में, तो आप यहाँ पर आसानी से इसका इस्तेमाल करके उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसे कैसे करते हैं आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको वापस से इसी ऑप्शन पर आ जाना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है export dockers का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको पहला ऑप्शन मिलेगा add selection का, दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है add current page का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं तीसरा ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पर add all pages का। अगर आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे add all pages को, तो जितने भी पेजेस आपके यहाँ पर होंगे वो सारे पेजेस यहाँ पर एक साथ एक्सपोर्ट कर दिए जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला ऑप्शन बताने के लिए हम यहाँ पर सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे जिसको हमें यहाँ पर एक्सपोर्ट करना है। वापस से उसी ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ऑप्शन यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। तो इस वाले ऑप्शन को हम यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं। जैसे हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक्सपोर्ट का ऑप्शन हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपनी एक्सटेंशन को आप अपने हिसाब से यहाँ पर बदल सकते हैं। आपको काफी सारी एक्सटेंशन यहाँ पर मिल जाती है जिसके हिसाब से आप यहाँ पर इसे आसानी से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर जैसे ही एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी जो फाइल है वो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। इसको देखने के लिए हम वापस से कंट्रोल ओ का यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने तीन ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पर अलग-अलग एक्सपोर्ट कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाले ऑब्जेक्ट को आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने दो बार यहाँ पर एक्सपोर्ट किया है। तो हम सबसे पहले एक बार सभी फाइल्स को एक बार यहाँ से क्लियर कर देते हैं। डिलीट करने के बाद अब हम आपको फिर से एक बार एक्सपोर्ट करके बताने वाले हैं। यहाँ पर हम चाहते हैं कि भाई जो हमारी ये वाली फाइल है वो दो बार यहाँ पर हमारी एक्सपोर्ट ना हो, तो इसको हम यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको यहाँ पर डिलीट कर दिया है और उसके बाद हम यहाँ पर एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करते हैं हम यहाँ पर कंट्रोल ओ का इस्तेमाल करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने इन दोनों ही ऑब्जेक्ट्स को अलग-अलग एक्सपोर्ट कर दिया है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपने corel draw में कोई ऐसा डिजाइन बनाया हुआ है जिसमें आप हर एक ऑब्जेक्ट को अलग-अलग एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो उस केस में इस ऑप्शन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके सभी ऑब्जेक्ट को एक साथ अलग-अलग एक्सपोर्ट कर देगा। तो सबसे पहले हम इन सभी ऑप्शंस को यहाँ पर वापस से डिलीट कर देते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो सेकंड ऑप्शन है उसका हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। तो एक्सपोर्ट फॉर डॉकर में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है add current page का। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर भी वही ऑप्शन दिखाई दे जाता है add current page का। आप चाहें तो यहाँ पर अपने करंट पेज को ऐड करके इसको यहाँ पर एक्सपोर्ट करा सकते हैं। तो हम इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करने वाले हैं। इस ऑप्शन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने हमारे दोनों ही ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पर एक साथ सेलेक्ट कर लिया है। और जैसे एक्सपोर्ट वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कंट्रोल ओ करके हम आपको दिखाना चाहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज वन को इसने यहाँ पर एक साथ एक्सपोर्ट कर दिया है। तो फटाफट हम इन तीनों को फिर से यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। डिलीट करने के बाद अब हम वापस से आपको लास्ट ऑप्शन के बारे में बताने वाले हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं पेज वन पे हमारे दो ऑब्जेक्ट्स हैं, पेज टू पे हमारा एक ऑब्जेक्ट है और पेज नंबर थ्री पे हमारा एक ऑब्जेक्ट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो हम तीनों ही पेजेस को एक साथ एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, वो आप किस तरीके से कर सकते हैं आइए जानते हैं। उसके लिए आपको वापस से इसी ऑप्शन पर आना है फाइल पर, और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे जाएगा export dockers का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है add all pages का। तो आपको इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपके ऑल पेजेस का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यानी जितने भी पेजेस आपके यहाँ पर हैं उन सभी पेजेस को आप एक साथ यहाँ पर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज वन अलग से एक बार और आपको दिखाई दे रहा है कि पेज नंबर वन आपका दो बार यहाँ पर एक्सपोर्ट होगा, तो इस वाले ऑप्शन को हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। हमने केवल यहाँ पर ऑल पेजेस को सिलेक्ट कर रखा है कि हमारे जितने भी पेजेस हैं केवल वही एक्सपोर्ट एक बार सेपरेटली हो जाए। तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट पर वापस से क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके जितनी भी फाइल्स थी यानी जितने भी पेजेस थे वो सभी यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुके हैं। हम वापस से कंट्रोल ओ करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल पेजेस में पेज नंबर वन आपको दिखाई दे रहा है, पेज नंबर टू आपको दिखाई दे रहा है, पेज नंबर थ्री आपको दिखाई दे रहा है। तो तीनों ही ऑब्जेक्ट को इसने अलग-अलग सेपरेट पेजेस पे यहाँ पर एक्सपोर्ट कर दिया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं corel draw 2024 के अंदर। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।